नमस्कार दोस्तों, Bin Mange Gyan official channel में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल घंटी को दबा दीजिएगा ताकि जो भी नया अपडेट होगा उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों के पास पहुंचेगा। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम STET paper second agriculture का जो पेपर हुआ था दिनांक तेरह नौ दो हज़ार तेईस को, तो उसका प्रश्न पत्र का जो है हल करूंगा आज के वीडियो में। तो पेपर जो हुआ था वो कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम हुआ था, तो पेपर तो हम लोगों का क्वेश्चन पेपर मिला नहीं, लेकिन जितना हमको याद आया है क्वेश्चन उतना मैं कवर किया हूँ इस वीडियो में। तो आप लोग अंत तक वीडियो को देखिएगा और कहीं अगर आपको लगता है कि नहीं इसका क्वेश्चन ये सही नहीं है तो आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा। हो सकता है कहीं एक दो क्वेश्चन गलत हो जो इसमें हम आंसर दिए हैं, तो आप लोग पूरा वीडियो देखने के बाद ही आप लोग कमेंट कीजिएगा। किसी को आंसर में अगर आप लोगों को डाउट लगता है तो फिर उसमें सुधार करेंगे हम। तो दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन है, इसमें सीक्वेंस जो है अपना अनुसार हम सीक्वेंस दिए हैं, क्योंकि जैसे हमको याद आया है क्वेश्चन क्या क्या पूछा गया था तो वो चीज़ हम लिखते गए हैं, तो सीक्वेंस उसका और इसका मैच नहीं करेगा। तो ये अब मेरा सीक्वेंस है, मैं अपने तरफ से ये सीक्वेंस दिया हूँ इस क्वेश्चन का, तो उस पर आप लोग मत जाइएगा और आप लोग कमेंट कीजिएगा। तो क्वेश्चन का सीक्वेंस नंबरिंग के हिसाब से आप लोग कमेंट कीजिएगा कि किस क्वेश्चन नंबर में गलत है, ये आंसर होना चाहिए, वो चीज़ आप लोग नंबर दे करके आप लोग कमेंट कीजिएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों पहला इसमें क्वेश्चन है, हाइब्रिड बैगन का बीज दर कितना होता है? तो हाइब्रिड बैगन का बीज दर 200 ग्राम प्रति हेक्टेयर होता है। और दूसरा क्वेश्चन है, हाइब्रिड टमाटर का बीज दर कितना होता है? तो 100 से 150 ग्राम हाइब्रिड टमाटर का बीज दर होता है। और मंगरैला किस सीजन का फसल है, किस सीजन में लगाया जाता है? तो रबी सीजन में लगाया जाता है। और एक और क्वेश्चन पूछा गया था, अजवाइन किस सीजन में लगता है? तो ये भी रबी सीजन में लगता है। तो इसको भी आप लोग देख लीजिएगा कि आपका कितना सही हो रहा है, आप लोग स्कोर अपने देखते जाइएगा। और कटहल के नर फूल का पहचान होता है, तो कटहल के नर फूल का जो सतह होता है वो चिकना होता है और मादा का जो होता है वो खुरदुरा होता है। तो ये चिकना होगा ये सतह इसका कटहल के नर फूल का। और गेहूं का वैज्ञानिक नाम आप लोग सब लोग जानते होंगे, टेटिकम एस्टिवम है। और किन्नू का क्रॉस देख लेते हैं, किन्नू का क्रॉस पूछा गया था, तो साइटस नोवेलिस और साइटस डेलिसियोसा ये किन्नू का क्रॉस है। और अगला क्वेश्चन है, सूखा चारा में नमी कितनी होती है? तो यहाँ पर सूखा चारा ना खारा यहाँ पर पूछा था, तो थोड़ा सा टाइपिंग में मिस्टेक हुआ था, लेकिन ये सूखा चारा ही पूछा गया था। तो इसमें बारह परसेंट नमी होता है। आप लोग यहाँ पर अगर डाउट होगा तो आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा। और agriculture agro climatic zone of Bihar, तो बिहार में जो एग्रो क्लाइमेटिक जोन होता है चार होता है, ऑफिशियल वेबसाइट पर चार दिखा रहा है, कहीं कहीं बुक में तीन भी दिया है और कहीं कहीं बुक में चार भी दिया है। तो देखिए ऑफिशियल वेबसाइट पर चार ही शो कर रहा है, तो चार हम हम मारे हैं और आप लोग कौन सा तीन मारे हैं कि चार में आप कमेंट करके आप लोग बताइएगा।
और एग्जामिनर जो है क्या सेट किया है, तीन पे किया है कि चार पे किया है, वो ही जानता है, अब रिजल्ट आने के बाद ही पता चलेगा। तो अगला क्वेश्चन था central tuber crop research centre, ये तिरुवनंतपुरम केरल में है दोस्तों। और ये पत्ता गोभी कितनी दूरी पर लगाते हैं, तो 45 गुने 45 सेंटीमीटर, और फूल गोभी की भी दूरी जो है अर्ली की 45 गुने 45 सेंटीमीटर होती है। और पॉली हाउस में कौन सी सब्जी उगाते हैं, तो पॉली हाउस में दोस्तों शिमला मिर्च की खेती की जाती है। शिमला मिर्च वाला जो ऑप्शन होगा वही सही होगा इसमें। और पॉली हाउस पॉलीथीन सीट की मोटाई कितनी होती है, 200 माइक्रोन होती है, 200 माइक्रोन इसकी मोटाई होती है। शिमला मिर्च में कितना डिग्री तापमान के ऊपर परागण नहीं होता है, तो 20 डिग्री सेल्सियस के ऊपर परागण नहीं होता है। आगे देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। तो भू परिष्करण से क्या लाभ होता है, तो मृदा में हवा का संचार और पौध वृद्धि के लिए भू परिष्करण करने से पौध वृद्धि और मृदा मृदा में हवा का संचार बढ़ जाता है। और ओल में कौन सा तत्व पाया जाता है, तो कैल्शियम ऑक्जिलेट पाया जाता है दोस्तों। ये वाला ऑप्शन जो था वही सही होगा। बहुत लोग सल्फर भी मारे थे, लेकिन सल्फर वाला आंसर जो है गलत है। और जिमीकंद का प्रोपोगेशन कैसे होता है, तो जिमीकंद का प्रोपोगेशन दोस्तों कॉर्म से होता है। जिमीकंद कहते किसे हैं, तो जिमीकंद ओल को ही कहते हैं। बिहार में ओल इसको कहते हैं, सूरन भी लोग कहते हैं। ओल, सूरन, जिमीकंद ये तीनों एक ही चीज है। तो बहुत लोगों को इसमें कंफ्यूजन था कि भाई जिमीकंद होता क्या है, तो जिमीकंद आप लोग जान लीजिए सूरन ओल को कहा जाता है और कॉर्म से इसका प्रोपोगेशन होता है। और इस एक क्वेश्चन था सफेद धुआं का संक, का सफेद धुआं डैश का संकेत है, तो स्नेहन के जाने से, जो कंबसन चैम्बर होता है उसमें स्नेहन अगर जाता है, मोबिल जाता है, तब सफेद धुआं देता है इंजन। और अगला क्वेश्चन है दो स्ट्रोक इंजन में पावर स्ट्रोक, चार स्ट्रोक इंजन में डैश होता है, तो दो गुना ही होता है। इसमें दो गुना चार गुना पूछा गया था, तो दो गुना वाला जो ऑप्शन था ये वाला सही होगा। और 21 नंबर देख लेते हैं, सीड ड्रिल में कौन सा फसल का बीज बोया जाता है, तो गेहूं का जो गेहूं वाला जो ऑप्शन था वही सही होगा इसमें। और बिहार में राष्ट्रीय स्तर के कितने अनुसंधान है, तो दो है, राष्ट्रीय स्तर के दो अनुसंधान है। और आगे देख लेते हैं कुल राज्य कृषि विश्वविद्यालय कितने हैं, तो तिरसठ इस समय वर्तमान में शो कर रहा है, लेकिन तिरसठ ऑप्शन में नहीं दिया गया था, अड़तालीस था, उनचास था, अंठावन ऐसे कुछ था, तो तिरसठ इसमें ऑप्शन नहीं था। एग्जामिनर किस पे सेट किया है अब वही जानता है, लेकिन तिरसठ वर्तमान में है, ये आप लोग जान लीजिए, हो सकता है आगे की परीक्षा में पूछा जाए। और सावा किस फसल का घास है, तो सावा जो है धान का है, सावा कोदो ये सब धान का घास होता है। और आईसीआर की स्थापना कब हुई थी, तो दोस्तों आईसीआर की स्थापना उन्नीस सौ उनतीस में हुई थी। बहुत लोग उन्नीस सौ पाँच में मार दिए हैं, तो आईआरआई के जो स्थापना हुआ था पूसा में, पूसा बिहार में।
देश का पहला कृषि विश्वविद्यालय कहाँ? पंतनगर में जो है, पंतनगर कृषि विश्वविद्यालय है। और मूली का रूपांतरण है, डैश का रूपांतरण, तो ये मूली दो, दोस्तों जड़ का रूपांतरण होता है और अदरक जो है वो तना का रूपांतरण होता है। तो मिर्चा के बीज में तेल की प्रतिशत मात्रा 16 से 25 परसेंट इसमें मात्रा होता है मिर्चा के बीज में, लेकिन आंसर जो दिया गया था बहुत क्लोज दिया गया था, तो उसमें साढ़े चौबीस परसेंट था, साढ़े बाईस परसेंट था, बीस परसेंट था, इस तरह से मैंने दिया गया था। तो इसमें कंफ्यूजन है, लेकिन आप लोग याद रखिए 16 से 25 परसेंट होता है। आगे प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए जो है उपयोगी हो सकता है आप लोगों के लिए। और सौंफ का वैज्ञानिक नाम, तो सौंफ का वैज्ञानिक नाम देखिए छूट गया है क्वेश्चन, आप लोग कमेंट करके बताइएगा सौंफ का वैज्ञानिक नाम क्या होता है। और आगे देख लेते हैं अगला क्वेश्चन, ये निम्नलिखित में से कौन सा व्यवसायिक भाग बीज है, किसका व्यवसायिक भाग बीज, बीज है? तो इसबगोल है, मेंथा लेमन ग्रास जो है इसका जो है पत्ता होता है व्यवसायिक भाग। और अशोक तो प्रोपगेशन जो है इसका बीज से होता है, लेकिन इसबगोल का ये व्यवसायिक पार्ट जो है इसबगोल का बीज होता है। तो देख लेते हैं अगला क्वेश्चन, मेथी, मेथी का वैज्ञानिक नाम तो ये पूछा गया था, तो ट्राइगोनेला फोइन, फोएनम ग्रेकम ये होता है मेथी का वैज्ञानिक नाम। और अमृत किसका प्रजाति है? तो शरीफा का है दोस्तों, लेकिन शरीफा ऑप्शन में नहीं दिया था और बहुत सर्च करने के बाद जो शरीफा मिला नेट पे और कोई फसल का नहीं दिखा रहा है नेट पे। तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि उसका सही आंसर क्या होगा। एक उसमें आंवला था और एक अनार था और, और क्या क्या था हमको याद नहीं, लेकिन दो ऑप्शन हमको याद आ रहा है। तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा आप लोग क्या उसमें मारे हैं। और मेथा, मेंथा का वैज्ञानिक नाम, तो मेंथा आर्बेंसिस होता है मेथा का वैज्ञानिक नाम। और मेंथा में कौन सा तत्व पाया जाता है? मेंथॉल पाया जाता है दोस्तों। और सिट्रॉल किसमें पाया जाता है? तो सिट्रॉल जो है लेमन ग्रास में पाया जाता है। और खरबूजा किस कुल का सब, आ, खरबूजा किस कुल का है? तो ये कुकुरबिटेसी कुल का है दोस्तों। चलिए आगे देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। तो ये अड़तीस नंबर क्वेश्चन है, मकोई किस फल में आता है, किस कुल में आता है? यहाँ थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक हो गया है, किस कुल में आता है? तो सोलेनेसी कुल में आता है मकोई। और आगे देख लेते हैं, कटहल की खेती समुद्र तल से कितनी ऊंचाई पर सर्वोत्तम होती है? तो 1000 से 1200 मीटर की ऊंचाई पर सर्वोत्तम होती है, लेकिन ऑप्शन में था 1800, 2000, 1200 इस तरह से था। तो आप लोग देख लीजिए, आप लोग कमेंट करके बताइएगा कौन सा ऑप्शन मारे हैं, हम तो गलती कर चुके हैं, 1800 मार दिए हैं। और अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, उष्णकटिबंधीय फल इसमें कौन सा है? तो चार ऑप्शन दिया गया था, जिसमें सेब था, केला था, सेब आम था, आम केला था और एक ऑप्शन था। तो आम और केला जो था ये वाला ऑप्शन सही था, उष्णकटिबंधीय, अंग्रेजी में इसको ट्रॉपिकल फ्रूट कहते हैं। और चलिए अदरक का देख लेते हैं, अदरक किसका रूपांतरण होता है? तो अदरक जो है तना का रूपांतरण होता है दोस्तों।
और अदरक कब लगाया जाता है? तो खरीफ सीजन में लगता है और हल्दी भी खरीफ सीजन में ही लगता है। हल्दी का कुल क्या है? तो जिजिम्बरेसी जो है हल्दी का कुल है। और धनिया का वैज्ञानिक नाम क्या होता है? तो कोरिएंड्रम सटाइवम जो है धनिया का वैज्ञानिक नाम होता है। और आगे देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। मंगरैला का वैज्ञानिक नाम पूछा गया था, तो मंगरैला का वैज्ञानिक नाम नाइजेला सटाइवा होता है। और भिंडी किस कुल का पौधा है? तो भिंडी जो है मालवेसी कुल का पौधा है, ये भी पूछा गया था। और दूब किस प्रकार का खरपतवार है? तो दूब बहुवर्षीय खरपतवार में आता है। और बैगन की गोल वाली प्रजाति है, अर्का नीलकंठ हम मारे हैं, आप लोग कमेंट करके बताइएगा आप लोग क्या मारे हैं। हो सकता है कि ये क्वेश्चन गलत है, ये इसका आंसर आप लोग कमेंट करके बताइएगा इसका क्या आंसर होगा। एक निधि था उसमें और भी दो ऑप्शन थे, याद नहीं आ रहे हैं। और किस फल में पाला से ज़्यादा नुकसान होता है? कई लोगों से डिस्कस करने के बाद आया कि केला में जो है इसका जो है पाला में ज़्यादा प्रकोप होता है। आप लोग कमेंट करके बताइएगा इसमें क्या आप लोग मारे हैं। और पालक किस पालक किस कुल का है? तो पालक दोस्तों चीनोपोडियसी कुल में आता है। और अगला क्वेश्चन देख लेते हैं इक्यावन नंबर, निम्नलिखित में से कौन सी धान की हाइब्रिड किस्म है? तो दोस्तों एच बी करके कुछ था, इसे आगे कुछ कोड था इसमें, तो कोड हमको नहीं याद आ रहा है, तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा आप लोग क्या इसे मार रहे हैं। एच बी वाला जो कोड वाला था इसमें ऑप्शन यही वाला सही था उसमें, तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा आप लोग क्या मारे हैं। और बावन नंबर में पूछा गया था, बावन नंबर नहीं, बावन नंबर हमारे ही सीरियल नंबर है। तो ये ग्लेडियोलस किस कुल का है? तो ग्लेडियोलस इरिडेसी फैमिली का है, ये फैमिली पूछा गया था। और कुछ क्वेश्चन जो है हमको याद नहीं आ रहा है, छूट गया है, जितना हमको याद आया है उतना हम कवर किए हैं इस वीडियो में। और आप लोग कमेंट करके बताइएगा जो क्वेश्चन छूट गया है, आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा, फिर उस पर जो है वीडियो लेकर के हम आ जाएंगे। तो दोस्तों वीडियो आप लोगों को कैसा लगा, जानकारी कैसा लगा, अच्छा लगा हो तो वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दीजिएगा। लाइक करते हैं तो आपके भाई को मोटिवेशन मिलता है, तो इस प्रकार के आप आपके लिए वीडियो लेकर के आते रहते हैं। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। दोस्तों अगर हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हम लिंक दे दिए हैं, वहां से हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम का जो चैनल है बीएओ एग्जाम प्रिपरेशन के नाम से है। बीएओ का बहाली भी बहुत जल्दी आने वाला है, इस महीने के लास्ट में या तो फिर अक्टूबर के फर्स्ट वीक में ये बहाली आपको देखने को मिल सकते हैं। आठ सौ छाछठ पदों पर बहाली होना है, तो इसके लिए हम समय समय पर आपको क्विज भी देंगे और आप लोगों को गाइड भी करेंगे तैयारी से संबंधित। तो हमारे टेलीग्राम चैनल से आप लोग जुड़ सकते हैं प्रखंड कृषि पदाधिकारी की तैयारी के लिए। तो दोस्तों वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। Thank you so much.